जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ वो कलेक्टर साहब की यानी कि राजगढ़ के जिलाधीश की प्रिय गौशाला है। तो से चार सौ बीघा दबंग लोगों ने कब्जा करा।
दबंग ज़्यादा से ज़्यादा बीस पच्चीस लोगों के द्वारा अतिक्रमण कर रखा है।
वो गायों के काम में आ सकती थी वो जगह?
अगर वो ज़मीन निकल जाए तो मैं पूरे राजगढ़ ज़िले की गौ की सेवा कर सकता हूँ।
हम्म।
और
अच्छा, पूरे राजगढ़ जिले की गायें आप संभाल सकते हैं।
और
कमलनाथ जी की सरकार के टाइम पे एक गाय के बीस रुपये थे पर अब शिवराज जी सरकार के टाइम पे एक गाय के एक रुपये बीस पैसे बता रहे
हाँ। अच्छा, एक रुपये बीस पैसा।
बीस पैसे बता रहे।
गौशाला के मामले का ये दूसरा वीडियो है और जिस जगह पर मैं खड़ा हूँ वो कलेक्टर साहब की यानी कि राजगढ़ के जिलाधीश की प्रिय गौशाला है। यानी कि राजगढ़ के जिलाधीश भी इस गौशाला की व्यवस्था से खुश है, लेकिन कुछ कमियां भी इस गौशाला में हैं जिसकी मांग यहाँ के सरपंच साहब खुद करेंगे। लेकिन सरपंच साहब की इस बात के लिए बड़ाई होना चाहिए कि उन्होंने गायों को सुरक्षित रखा हुआ है अपने गांव में, अपने क्षेत्र में। और उनका ये कहना है कि अगर अतिक्रमण की जगह हटा दी जाए तो पूरे राजगढ़ जिले की भव्य गौशाला यहाँ पर बन सकती है। अब चलिए इस गौशाला का नाम जरा ध्यान से देख लीजिए, कामधेनु गौशाला, ग्राम पंचायत परोलिया। परोलिया की ये कामधेनु गौशाला है और यहाँ के अंदर की व्यवस्था भी हम जांचेंगे। लेकिन ये राजगढ़ की जो कलेक्टर है, राजगढ़ के जो कलेक्टर हैं, उनकी प्रिय गौशाला है, इस बात का ज़रा ध्यान रख लीजिएगा। तो इसमें व्यवस्था किस तरह की होगी, किस हिसाब की होगी, ये आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। हम अंदर चलते हैं गौशाला के, चीज़ें आपको दिखाते हैं। और यहाँ पर पेड़ पौधे भारी मात्रा में लगाए गए हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे। ये देखिएगा, ये अंदर गौशाला का आंगन हम इसे बोल सकते हैं और बड़ी ही प्यारी गौशाला है। हम गौशाला का एपिसोड इसलिए चला रहे हैं ताकि राजगढ़ की जो खच्चर गौशाला है, यानी कि जो बिगड़ी हुई गौशाला है, जिनका पैसा सरपंच की जेब में जा रहा है या गांव, गांव वाले उस गौशाला में सहयोग नहीं देते हैं, इसलिए हम इत-, इतनी अच्छी अच्छी गौशालाएं राजगढ़ की ढूंढ कर आपको दिखाते हैं इस एपिसोड में। और अगर आपके गांव में भी ऐसी ही अच्छी गौशाला बनी हुई है या ऐसी ही ख़राब गौशाला बनी हुई है तो हमें कांटेक्ट कर लीजिएगा, हम डिस्क्रिप्शन में अपने नंबर डाल देंगे। ज़रा देख कमल कैमरा घुमा कर दिखाइए, सामने भूसा, भूसा गोदाम है और अंदर भी हम इसे इसके चलेंगे और बड़ा ही शानदार ये कामधेनु गौशाला ग्राम पंचायत परोलिया यहाँ पर लिखा रहा है। हम अंदर चलते हैं सीधे गौशाला के हॉल में क्या क्या सुविधाएं हैं, कितनी गायें हैं, या सब सरपंच साहब से हम बात भी करेंगे। ये देखिए भूसा भी भरा हुआ है, पूरी चकाचक व्यवस्था है, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर ग्राम हर एक गांव में अगर इसी तरह की गौशाला बन जाए तो वाकई में राजगढ़ की गायों वाली जो दिक्कत है, किसानों को जो परेशानी आती है गायों की वजह से, वो ख़त्म हो सकती है। इस तरह की राजगढ़ की गौशाला में, मतलब राजगढ़ को इस तरह की गौशालाओं की ज़रूरत है। और ग्राम पंचायत परोलिया में आकर यहाँ की व्यवस्थाएं देखकर आप, आप निरीक्षण कर सकते हैं। जो भी सरपंच गौशाला को नहीं चला पा रहे हैं, यहाँ पर खाद वगैरह बनता है सर, है ना?
खाद हाँ दस दस लोड़ी बना रखे
ये देखिए गोबर से खाद बनाता बनता है और लगभग ऐसे दस, दस बक्से हैं यहाँ पर। और ये पीछे सरोवर आप देख सकते हैं, कमल सरोवर को ध्यान से दिखा दीजिए। यहाँ यहीं का पानी आता है, यहीं का पानी आता है सरोवर में।
हाँ।
और गायों की यहीं से जो चारे की व्यवस्था है वो भी है। काफ़ी बड़ा एरिया है, काफ़ी
पाँच बीघा की पाँच कुंटल चेरी बोरा की बीस
लगभग पाँच क्विंटल चरी लगभग बो रखी है इन्होंने। और बीस बीघा ज़मीन, यानी कि गौशाला की बीस बीघा ज़मीन है। हम बाहर चल के, और ये यहाँ से वहाँ तक जहाँ तक आपकी नज़र जा रही है, ये पूरी गौशाला की ज़मीन है सर।
गाय गाय बाहर
और ये गाय यहाँ पर छोड़ भी, छोड़ दी भी जाती है, क्योंकि बाहर अगर माहौल रहे तो बढ़िया गायों का भी मन लगे थोड़ा। वो बढ़िया चकाचक व्यवस्था है। अब हम सरपंच साहब से बातचीत करते हैं, बाहर चल के करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। चलिए हम कामधेनु गौशाला के ठीक सामने आ चुके हैं और यहाँ पर सरपंच साहब और उनके साथी खड़े हैं। हम उनसे पूछते हैं कि गौशाला को किस तरह से वो चलाते हैं, क्या-क्या व्यवस्थाएं होती है और किन-किन का इस गौशाला को चलाने में सहयोग रहता है। नमस्ते सरपंच साहब, पहले नाम बता दीजिए अपना।
कामधेनु गौशाला ग्राम पंचायत परोलिया।
अच्छा, अपना नाम क्या है?
मैं राम गोपाल गुप्ता सरपंच प्रतिनिधि हूँ।
अच्छा हम्म हम्म अच्छा, हाँ हाँ, सरपंच पति हैं आप।
सरपंच श्यामाबाई गुप्ता है मेरी पत्नी।
किस तरह से व्यवस्थाएं चलती है गाय की?
मैं पहले से धार्मिक प्रवृत्ति से जुड़ा हुआ गोवंश से, और कांग्रेस सरकार ने आदरणीय कमलनाथ जी और हमारे राजा साहब के नेतृत्व में ये यहाँ के गौशाला का प्रथम बार मोर शिलान्यास हुआ और मैंने गौशाला बनवाई शासन के द्वारा, और उसी टाइम से गौशाला की सेवा की जा रही है।
हम्म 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 तो कितना रुपया आया था लगभग गौशाला का?
यहाँ का पहले एक लाख बीस हज़ार आया था, बाद में आया अभी, और इस ये अभी जिसके बाद कोई रुपये एक रुपये की राशि नहीं आया आई।
हम्म हम्म अच्छा।
और मेरे जेब से ग्राम पंचायत के एडजस्टमेंट से मैं गौशाला चला रहा हूँ।
हम्म
मजदूरी ग्राम पंचायत के मास्टर रोल पे चला देता हूँ। दो सहयोगी रख रख रखे, मदन, पवन चौकीदार, और हमारे दो लड़के लखन राठौड़ और यूसुफ खान, ती, तीन तीन चारों के सहयोग से गौशाला देख रेख चल रही है।
हम्म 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 ये चल रहा है। बाकी पैसा वैसा अभी प्रशासन कैसे डेली रूटीन के कैसे काम करते हैं आप?
और प्रशासन से कोई पैसे, प्रशासन कोई पैसे राशि नहीं देता है।
हम्म
प्रशासन तो सिर्फ मुझे, मैं ग्राम पंचायत के इस मास्टर रोल से उनकी मजदूरी चढ़ा देता हूँ, और कोई की भी घास चारा जो खरीदता हूँ तो मास्टर से पैसे दे देता हूँ।
हम्म हम्म अच्छा,
हाँ, और यहाँ पे दबंग लोगों ने बहुत सारे जगह अतिक्रमण कर रखे, कम से कम सात सौ बीघा ज़मीन है, जिसमें से तीन एक सौ बीघा के तो पट्टे दे रखे हैं, और तीन सौ से चार सौ ज़मीन दबंग ज़्यादा से ज़्यादा बीस पच्चीस लोगों के द्वारा अतिक्रमण कर रखा है।
कितनी कितनी बीघा में? अच्छा। तीन सौ से चार सौ बीघा दबंग लोगों ने कब्जा कर रखा है। अच्छा, वो गायों के काम में आ सकती थी वो जगह?
अगर वो ज़मीन निकल जा तो मैं पूरे राजगढ़ ज़िले की गौवंश की सेवा कर सकता हूँ।
हम्म।
और हाँ और ला हाँ सब सब और दो तीन सेट और बनवा दो।
अच्छा, पूरे राजगढ़ जिले की गायें आप संभाल सकते हैं, मतलब जो सड़कों पे जो गायें दिखती है वो? अच्छा।
हाँ कलेक्टर साहब भी नहीं बोलते एक और ये अतिरिक्त गौशाला देने की बोली कलेक्टर साहब ने भी अभी।
हम्म हम्म। अच्छा,
हाँ तो वो बन जाएगी तो यहाँ से तीन सौ चार सौ गौवंश रह जाएगा। अभी एक सौ तीस गौवंश है।
मतलब इतनी पर्याप्त ज़मीन है कि पूरी जो राजगढ़ की जो गायें हैं वो इसी गौशाला में संभल सकती है।
हाँ यहाँ का अतिक्रमण हट जाए तो।
अच्छा, अतिक्रमण हट जाए तो।
हाँ।
तो अधिकारी लोगों से शिकायत की आपने कभी?
शिकायत कर दी अधिकारी लोगों को, पर क्या है यहाँ के नेता और जो दो चार नेता और है ये जो अच्छा काम करता है उसको परेशान करते हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
हाँ एक है यहाँ दो तीन छाप नेता अच्छा काम करता है वो परेशान करता है।
हाँ, लेकिन आपकी तारीफ बनती है। मैं अनुमान क्या है कि सरपंचों की तारीफ नहीं करता हूँ, लेकिन मैं <laughs> आपकी तारीफ करना पड़ेगी मुझे गौशाला देखकर।
मैंने प, हाँ मैंने पंच परमेश्वर की राशि से पूरे गांव में सीसी करवा रखा। सिर्फ विधायक साहब के वजह सहयोग से भी दो बार दस दस लाख रुपए आए।
हाँ। हाँ।
पूरे गांव में एक भी गली नहीं छोड़ रखी।
अच्छा।
हाँ पूरा गांव में, जबकि इससे पहले दस साल दूसरा पंच रहा, कोई काम नहीं करे, कागजों पे काम किया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तालाब ग्यारह ग्यारह बारह बारह तालाब निकाल लिया, पैसे नहीं, कोई का, काम नहीं किया और मेरे को परेशान करते हैं बाहर।
अच्छा, बाकी ये गौशाला को चलाने के लिए अभी आप बोल रहे थे लाइट की कमी है।
हाँ यहाँ बिल्कुल लाइट की व्यवस्था है ही नहीं। तीन चार आठ रोज़ में एक दो घंटा लाइट आती है, पंप वाली लाइट है, वो भी यहाँ से कम से कम पाँच दो हज़ार फीट दूर से वायर लगा के ला रखी लाइट।
अच्छा। हम्म। अच्छा, दो हज़ार फीट से।
हाँ वहाँ से वायर से लाइट की व्यवस्था कर रखी है और चार पाँच ये
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
चार पाँच ये कर रखी ठेला जो पंद्रह रोज़ का पानी भर देता है, लाइट नहीं आती है तो टैंकर से कुड़ाता हूँ।
हम्म। अच्छा, टैंकर से है, तो पानी की बड़ी समस्या रहती है लाइट की वजह से।
हाँ पानी की लाइट की वजह से समस्या रहती। पहले ऊर्जा मंत्री था तो चौबीस घंटा लाइट आती थी, परेशानी नहीं थी। इस साल बहुत ज़्यादा तकलीफ आई।
अच्छा, प्रियव्रत सिंह जी थे पहले।
हाँ वो होते तो कोई दिक्कत ही नहीं थी।
अच्छा।
और गांव में भी लाइट बिल्कुल भी नहीं आ रही है, आठ रोज़ से बंद लाइट है।
हाँ, वो तो पूरे ज़िले की समस्या चल रही है अभी, लेकिन बढ़िया व्यवस्था है सरपंच साहब। थोड़ा सा जिस रोड से हम चल के आए हैं थोड़ा उस पर भी।
ये ये रोड जो आप चल का है उस रोज सात सौ फीट चौड़ा रोड है, जो अतिक्रमण करके बीस फीट चौड़ा रोड कर रखा लोगों ने।
हम्म।
अगर इनका अतिक्रमण हट जाए तो यहाँ कम से कम दो करोड़ रुपए की ज़मीन है शाज की।
अच्छा, तो मतलब अतिक्रमण हटवाना ज़रूरी है पहले।
हाँ दो चार करोड़। हाँ अति हाँ अतिक्रमण हट जाए तो गांव भी सुधर जाए पूरा।
अच्छा।
हाँ यहाँ के लोगों ने अतिक्रमण अतिक्रमण कर रखे और दबंग ही दबंग लोग बाग है।
अच्छा।
मैं तो समाज का महाजन हूँ जो गाली गाली खाता हूँ लोगों की, जो जो गाली देते रहे कोई दिक्कत ही नहीं।
अच्छा जी। हाँ, वो तो ठीक, नेता है तो आपका अधिकार भी है।
हाँ हाँ हाँ
तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं और क्या आप क्या काम करते हैं भाई साहब?
मजदूरी करता हूँ।
अच्छा, तो आप
इनका भी सहयोग है।
सभी का सहयोग है हमारा।
अच्छा क्या सेवा देते हैं आप यहाँ पे?
अभी जब ज़रूरत पड़ती है शुक्ला घास की तो अभी लाते हैं, मेहनत करते हैं।
अच्छा, गायों के लिए मेहनत करते हैं आप लोग।
करते हैं सर।
चलो बहुत अच्छी बात है, आप इसी तरह से लगे रहिए। नमस्कार साहब, क्या नाम है आपका?
धीरप सिंह नाम है।
धीरज सिंह जी, कैसा लगता है आपके गांव में इतनी बढ़िया गौशाला है?
बहुत बढ़िया गौशाला सर यही चला रहे नहीं तो यहाँ कहाँ गौशाला थी पहले।
अच्छा,
कोई एक नंबर गौशाला चल रही है यहाँ तो अभी तो।
अभी तो बढ़िया चल रही है, बाकी आगे
देख रेख आगे की देखो अभी कहीं वो है।
सरकार ने पैसा बंद कर दिया वैसे गौशाला का, है ना?
पहले
हम्म,
बीस
कमलनाथ जी की सरकार के टाइम पे एक गाय के बीस रुपए थे
हाँ।
अभी बीस रुपये में।
और अब शिवराज जी सरकार के टाइम पे एक गाय के एक रुपये बीस पैसे बता रहे,
अच्छा, एक रुपया बीस पैसा एक गाय के ऊपर,
बीस पैसे बता रहे एक गाय के ऊपर। जबकि कमलनाथ जी की योजना थी कि हर एक गाय के खर्चे के लिए बीस रुपये प्रतिदिन दिए जाएगा।
और यहाँ एक रुपया देते हैं।
अब एक रुपये दे, जो अब भी राशि नहीं है, जब इसके बाद भी, इसके बाद भी सरपंच साहब के द्वारा गौशाला चलाई जा रही है।
साहब आपके राज में थोड़ा सा देख लीजिए, पेट्रोल महंगा हो गया है, तो एक, एक रुपया और बीस पैसे में कैसे गाय खाएगी और क्या-क्या खाएगी, ये थोड़ा समझ से परे है। बहरहाल ये जो गौशाला है, इसी तरह के अगर गौशाला राजगढ़ में बन जाए, या साहब ने जो अपील की है कि अगर यहाँ का अतिक्रमण हट जाए तो पूरे राजगढ़ की गाय ये संभाल सकते हैं और ये तैयार है उस चीज़ के लिए। तो प्रशासन कितना सीरियसली लेता है। राजगढ़ के कलेक्टर साहब ने कहा था कि जो जहाँ भी रोड पे गाय दिखे वहाँ पर वहाँ का वीडियो मुझे सेंड कीजिएगा तो मैं तत्काल उस पर एक्शन लूँगा। लेकिन इस वीडियो के माध्यम से मैं कलेक्टर साहब से भी अपील करता हूँ कि अगर यहाँ के अतिक्रमण मुक्त अगर ये ज़मीन हो जाए तो पूरे राजगढ़ की जो गायें हैं, अधिकतर गायें वो यहाँ पर आकर रह सकती है और ये लोग उनका पालन पोषण करने के लिए तैयार है। इससे बढ़िया बात हो नहीं सकती। अगर आपके गांव में भी गौशाला की दिक्कत है या बहुत अच्छी गौशाला बनी है तो हमें ज़रूर बताइएगा। नीचे मैं कमेंट, अ, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर डाल दूंगा, हम उस गौशाला को कवर करने ज़रूर आएंगे। गौशाला का ये दूसरा वीडियो था। ग्राम परोलिया के जो लोग हैं वो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, गौ माता के हक में शेयर करें और जन जन तक दिखाएं कि हम, हमारा जो गांव है वो गाय के लिए इतना समर्पित है, हमारे जो सरपंच है वो गाय के लिए इतना समर्पित है। आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करवाइएगा सरपंच साहब, सहयोगियों से भी करवाइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।